नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दोस्तों, जीवन में कभी-कभी ऐसा होता है जब हमें समझ में नहीं आता हमें हुआ क्या है। अचानक से हमारा मन घबराने लगता है, बेचैनी महसूस होने लगती है, अचानक से बहुत ज़्यादा क्रोध बढ़ जाता है या फिर सब कुछ अच्छा होते हुए लगता है जीवन जैसे ठहर सा गया है। तब इसका मतलब क्या है? कभी-कभी तो ग्रहों की चाल भी होती है और कभी-कभी ऊपरी बला भी होती है। तो ऐसे में इन चीज़ों से छुटकारा पाने के लिए कुछ छोटे से उपाय कीजिए जिससे जीवन आपका एक सही ढंग से चलने लगे। करेंगे क्या? सबसे पहली बात तो आप अपने घर में, अपने बेडरूम में जहां आप सोते हैं वहां पर आप अपने किचन में एक काम कीजिए। देखिए, एक फिटकरी बहुत ही सिंपल है, आपको तो पता ही होगा फिटकरी किस किसे कहते हैं। तो फिटकरी का आप सौ ग्राम पचास ग्राम का छोटा छोटा टुकड़ा दो चार ले आएँ और फिर एक तो कांच के बर्तन में, कटोरी में, ग्लास में, जो भी आपके पास है उसमें रख कर किचन में रखें। यकीन मानिए नकारात्मक शक्तियों को फिटकरी सोखता है। और फिर आप इसे महीने, दो महीने, छः महीने के बाद जब आपको लगे गलने लगा है उसे हटा दें। कहीं भी बाहर नाला वगैरह में भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वो नकारात्मक शक्तियाँ चली जाएगी, फिर से फ्रेश रख लें। अगर आपको लगता है कि सपने अच्छे नहीं आते, लगता है जैसे किसी ने अधिकार कर लिया आपकी नींद पर, तब तब ऐसे में फिटकरी आप अपने बेडरूम में रखें, कांच की कटोरी में बिल्कुल सिराहने, माथे के नीचे जहाँ सोते हैं, सर के नीचे आप एकदम बेड के ठीक नीचे रखना है। यकीन मानिए सपने अच्छे आने लगेंगे और नकारात्मक चीज़ें जो होंगी वो वो फिटकरी जो है वो सोख लेगी। करके देखिए, आपको लाभ होगा। अब हम बात करते हैं, अगर आपको लगता है बहुत ज़्यादा नज़र दोष हो गया है, तब ऐसे में आप अपने घर में अगर कोई हैं तो उनसे कहें आपको सात बार एक फिटकरी का टुकड़ा लेकर उतार ले और ले जाके छत पे या कहीं भी जाकर जला दे, नज़र दोष खत्म हो जाएगी। कोई नहीं है तो खुद भी कर सकते हैं आप। सबसे अंत में हम आपको बताना चाहेंगे, अगर आपको लगता है आपके घर से खुशियाँ नदारद हो गई है, ज़्यादा परेशानी आने लगी है, तब शनिवार के दिन काले कपड़े में फिटकरी का एक टुकड़ा बांधकर आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर बाहर की ओर से लटका दें। लटकाएंगे किधर? दाहिनी साइड। यकीन मानिए नकारात्मक शक्तियाँ खुद ब खुद बाहर चली जाएगी। और एक और उपाय करें, शनिवार और रविवार के दिन आपके घर के मुख्य दरवाजे पर आपके यहाँ झाड़ू तो लगता ही होगा, तो पहले झाड़ू ना देकर अर्ली मॉर्निंग एकदम सुबह सुबह उठिए, झाड़ू देने के पहले पानी डाल दें। अगर किसी ने कुछ किया है वापस उसी के पास चला जाएगा। विश्वास नहीं होता, आप करके देखें, जीवन में खुशियाँ लौटने लगेंगी, तकलीफें दूर हो जाएगी, बरकत होने लगेगी, मन प्रसन्न रहेगा, हर काम बहुत अच्छे से होने लगेगा। बहुत ही आसान उपाय है, करके देखें, आपको लाभ होगा। फिर आप हमें कमेंट के जरिए बताइएगा आपको कितना लाभ हुआ। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे।